Hi everyone, welcome in our YouTube channel M11 Academy. तो बिहार के सभी यूनिवर्सिटी में स्नातक यानी BA BSc BCom में नामांकन के लिए आज से ऑनलाइन शुरू हो रहा है। आज से यानी कि 20 मई से, और ऑनलाइन करने का लास्ट डे 30 मई रखा गया है, यानी कि 30 मई तक आप लोग को ऑनलाइन कर लेना है, तभी आपका एडमिशन होगा। तो इस बार स्नातक में बहुत सारी बदलाव किया गया है, जो कि आपको पहले तो दिख रहा होगा कि चार साल कर दिया गया है और भी इसमें बदलाव किया गया है। तो सभी बदलाव को हम बारी-बारी से आपके सामने हम रख रहे हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा अगर आप इस साल स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं तो। तो देखिए, सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर देख लिए कि स्नातक का अब चार साल का कोर्स कर दिया गया है और चार साल में इसमें आठ सेमेस्टर रखा गया है, यानी कि आठ बार आपका आपका एग्जामिनेशन होगा, एक साल में दो सेमेस्टर, यानी कि साफ साफ बोले तो ये बीटेक, बीटेक के कैटेगरी में जो है इसे बना दिया गया है। यानी कि बीटेक में जैसे कि चार साल में कंप्लीट होता है, इसमें आ, हर एक छः मंथ पर एक सेमेस्टर होता है, तो उसी प्रकार से अब स्नातक को भी बना दिया गया है। तो आइए इसमें क्या-क्या बदलाव है जो कि यहाँ पर लिखा गया है, तो इसे हम आपके सामने हम पढ़कर रख देते हैं। और इस साल आपका नामांकन देखिए लिखा गया, इस साल इंटर के अंक पर होगा नामांकन, यानी कि जिस प्रकार से पहले जो है नामांकन होता था इंटर बेसिस पर, उसी प्रकार से इस साल होगा जो कि 2023 में, और अगले साल से इसमें इंट्रेंस टेस्ट होगा, तो वो भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं बदलाव क्या है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है, बिहार के विश्वविद्यालय के लिए चार वर्षीय स्नातक कोर्स पाठ्यक्रम और प्रारूप तैयार कर लिया गया है। इसके मुताबिक सभी विश्वविद्यालय का का पाठ्यक्रम और शुल्क समान होगा, यानी कि ये जो चार वर्ष के लिए लाया गया है स्नातक के लिए, तो इसमें बिहार के किसी भी आप यूनिवर्सिटी में मगध, पाटलिपुत्रा, मिथिला और भी जो यूनिवर्सिटी है अगर उसमें पढ़ते हैं तो सभी का यहाँ पर सिलेबस समान होगा और सभी का शुल्क समान होगा और सभी को एक डेट में एडमिशन एग्जामिनेशन होगा, एडमिशन होगा, यानी कि सब कुछ एक डेट में ही होगा। जो कि पहले आप लोग देख रहे थे कि Magadh University में बहुत सेशन लेट था, तो ये अब झंझट खत्म हो गया है। और आगे के बात करें तो राज राजभवन ने इस इस संबंध में विश्वविद्यालय को पत्र जारी कर दिया गया है। नए पाठ्यक्रम और प्रारूप को इसी सत्र यानी कि इसी सत्र 2023 से 27, यानी कि अब आपका जो है सत्र 2023 से 27 चलेगा, जो कि चार साल का होगा। तो इसी शर्त से इसी सत्र से जो है सब कुछ लागू किया जा रहा है। देखिए यहाँ पर लिखा गया ला, लागू किया जाएगा। चार वर्षीय स्नातक में आठ सेमेस्टर में पूरा होगा, इसके लिए 160 क्रेडिट तय किया गया, यानी कि अब जो आपको मार्क्स जो था वो हट गया है, अब आपको पूरी सेमेस्टर मिला के एक क्रेडिट रहेगा और प्रत्येक सेमेस्टर में 20-20 क्रेडिट आपको मिलेगा। इसी प्रकार से टोटल जो है 160 क्रेडिट का आपका 8 सेमेस्टर में एग्जाम होगा। और भी इसमें हम आपको बताते हैं जो मेन मेन पॉइंट है। प्रत्येक सेमेस्टर में 20 क्रेडिट होगा, जैसे कि अभी हम बताए हैं। छात्रों को अंतिम वर्ष के सातवें सेमेस्टर में पहुंचने के लिए, अगर आप सातवें सेमेस्टर में पहुंचना चाहते हैं तो मिनिमम आपको 7.5 सीजीपीए लाना होगा। तो ये सब तो आप लोग कॉलेज में जाएंगे तो अच्छी तरह से पता चलेगा। नए नियम के अनुसार क्रेडिट की उपस्थिति से भी जोड़ा गया, यानी कि आपका कितना परसेंट अटेंडेंस है उससे भी आपको क्रेडिट मिलेगा। देखिए छात्रों की 75% उपस्थिति अनिवार्य है ना कि अब जो है आप लोग को 75% अपने कॉलेज में प्रेजेंट होना अति आवश्यक कर दिया गया है, जो कि यहाँ पर आगे पढ़ते हैं तो कुलाधिपति सह राज्यपाल राजेंद्र विश्व विश्वनाथ आर्लेकर ने पाँच पाँच विश्वविद्यालय के कुलपतियों की कमेटी पाठ्यक्रम के प्रारूप तैयार करने की जिम्मेदारी दी है। यानी कि पांच विश्वविद्यालय के लोगों को जो है यहाँ पर इस पाठ्यक्रम को तैयार करने के लिए दिया गया था। तो ये सब हम लोग को इम्पोर्टेंट नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है देखिए यहाँ पर बताते हैं। देखिए नामांकन शुल्क आपको इस बार कितना लगेगा, बाईस सौ पचपन रुपया आपको फर्स्ट जिसमें आप लोग एडमिशन लेंगे फर्स्ट सेमेस्टर में आपको इतना लगेगा। बाकी जो अदर जो सेमेस्टर है उसमें आपको दो हज़ार पाँच रुपया प्रत्येक सेमेस्टर लगेगा। इसमें क्या क्या है देखिए, इसके अलावा प्रत्येक सेमेस्टर में परीक्षा फीस छः सौ रुपया लगेगा। वही छात्रों को और वहीं छात्रों वहीं छात्रों को विश्वविद्यालय में रजिस्ट्रेशन कराने के लिए फिर से छः सौ रुपया लगेगा। देखिए और इसमें देखिए इस प्रकार से जो है सब्जेक्ट वाइज भी किया गया है। और भी इसमें हम आपके सामने लेकर आए हैं जो कि इसमें इंफॉर्मेशन है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है 160 क्रेडिट क्रेडिट में बांटा गया है। आठ सेमेस्टर इसी वर्ष से बारहवीं के अंक आधार पर जो है इस बार आपका दाखिल हो जाएगा। और मेन मेन इम्पोर्टेंट है देखिए ये वाला B A B S C B com के लिए फ़ी स्ट्रक्चर, यानी कि फ़ी स्ट्रक्चर आपका क्या रहेगा इससे आपका क्लियर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है चार वर्षीय यानी आठ सेमेस्टर की फीस के रूप में सोलह हज़ार दो सौ नब्बे रुपये लगेगा, यानी कि टोटल आपको ग्रेजुएशन करने में सोलह हज़ार दो सौ नब्बे रुपया खर्च होगा इस बार। और देखिए यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर में आपको बाईस सौ पचपन रुपया और बाकी सात सेमेस्टर में दो हज़ार पाँच रुपया प्रति सेमेस्टर चार्ज होंगे। इसमें इसमें विधिवत शुल्क जोड़े गए, यानी कि जो भी शुल्क है इसमें सब कुछ इंक्लूड कर दिया गया है। देखिए साइंस, भूगोल, मनोविज्ञान, home science, music, labs charge के लिए पाँच छः सौ रुपये सब इसी में इंक्लूड रहेगा, इसको अलग से आप लोग को नहीं देना है। देखिए नामांकन के बाद विश्वविद्यालय में रजिस्ट्रेशन के लिए छः सौ रुपया देना होगा और हर सेमेस्टर में परीक्षा शुल्क छः सौ रुपया देना होगा। तो ये सब शुल्क इसी में जो आपको दो हज़ार पाँच रुपया लेगा प्रत्येक सेमेस्टर, इसी में इंक्लूड होगा, इसको अलग से आपको देना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा गया है इसमें विविध शुल्क जुड़े हुए, यानी कि जो दो हज़ार पाँच रुपया इसमें और भी अलग अलग शुल्क जुड़े गए हैं। देखिए और क्या है, देखिए आगे हम पढ़ देते हैं ये वाला, जानिए कैसा होगा कोर्स व परीक्षा का स्वरूप। देखिए यहाँ पर ऑड सेमेस्टर यानी कि फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ और सातवां के संचालन जुलाई से दिसंबर तक, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर जो आपका है जुलाई से लेकर कहाँ कहाँ तक चलेगा, दिसंबर तक, जुलाई से लेकर दिसंबर तक चलेगा। और इसका एग्जामिनेशन भी आपका नवंबर से दिसंबर के बीच ले लिया जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर का। अब ये सब चीज़ फिक्स हो गया, अब ऐसा नहीं होगा कि इसमें लेट कुछ होगा नहीं। और इवेन सेमेस्टर यानी कि दो हो गया, चार हो गया, छः, आठ, ये सब के लिए जनवरी से जून तक आपका जो है सेमेस्टर चलेगा। और आपका जो है एग्ज़ाम अप्रैल से मई तक जो है ले लिया जाएगा। और उसी प्रकार से एक सेमेस्टर में कुल 20 क्रेडिट अभी बताएं, टोटल क्रेडिट आपको 160 रखा गया है। प्रश्न प्रश्न पत्रों का स्वरूप सभी विश्वविद्यालय के लिए समान हो गया। आप किसी भी विश्वविद्यालय में अगर पढ़ रहे हैं तो सभी का प्रश्न पत्र समान रहेगा और समान रहेगा। सेकेंड सेकेंड से थर्ड में जाने के लिए स्टूडेंट को चालीस चालीस में से अट्ठाईस जो है क्रेडिट अनिवार्य, यानी कि अगर सेकेंड से आप लोग थर्ड सेमेस्टर में जाएंगे तो सेकेंड तक आप लोग जानते हैं कि बीस बीस चालीस जो है यहाँ पर क्रेडिट क्रेडिट होगा, इसमें से अट्ठाईस आपको लाना अनिवार्य हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर फोर्थ से फिफ्थ सेमेस्टर में जाने के लिए इसी प्रकार से अस्सी में आपको अड़सठ लाना होगा। और छठे से सातवें में जाने के लिए 120 में आपको 108 लाना जरूरी होगा, नहीं तो फिर आपको बैक लग जाएगा, वही सेमेस्टर में आपको रहना पड़ जाएगा। और देखिए हर सेमेस्टर के बाद स्टूडेंट को एस जी पी ए यानी कि सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज मिलेगा। और बैचलर डिग्री के लिए स्टूडेंट को चार पॉइंट पाँच सी जी पी ए लाना होगा और सी जी पी ए में दस से गुना करने पर आपका अंक प्राप्त हो जाएगा, यानी कि कोई अंक पूछेगा तो जितना आपको सी जी पी ए फाइनल में मिलेगा उसी प्रकार से दस से उसमें आप लोग डिवाइड कर देंगे तो आपका निकल जाएगा। और देखिए कैसे कैसे आपका रिजल्ट में क्या क्या रहेगा, जो कि यहाँ पर ऐसा इस प्रकार से ग्रेडिंग होगा। आपको वो मिलता है अगर सर्टिफिकेट पर, तो इसका मतलब हो गया कि नब्बे से सौ के बीच में आपका अंक है, जिसमें कि आपको दस दस जो है क्या इसमें लिखा गया देखिए, दस जो आप यहाँ पर देखे हैं कि सी जी पी ए जो दस मिलेगा, इसमें आपको नब्बे से अगर सौ मार्क्स है तो आपको दस मिलेगा। अगर इसी में आप लोग दस से आप लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका नंबर निकल जाएगा कितना मार्क्स आया है। इसी प्रकार से ए प्लस ए बी ये सब आप लोग देख लीजिएगा। और इसमें आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि फर्स्ट सेमेस्टर में नामांकन के लिए बीस मई से जो जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं बीस मई से तीस जून तक जो है आपको होगा, जो कि इस प्रकार से आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। कॉर्नर पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और एक जो है कटिंग और है, इसमें क्या है देखिए, राज्यपाल की अध्यक्षता में कुलपतियों के शिक्षा विभाग के अधिकारियों की हुई बैठक में चार वर्षीय चार वर्षीय के लिए यहाँ पर तो मंजूरी दे दिया गया इसी वर्ष से। और विद्यार्थी इसी सत्र से इतिहास के साथ फिजिक्स भी पढ़ सकते हैं, यानी कि अगर आप आर्ट्स लिए हुए हैं तो आप चाहते हैं कि फिजिक्स का कोई भी सब्जेक्ट पढ़े तो ये आपका यहाँ पर छूट मिलेगा, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं। और एक इसमें इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है उसे हम आपके सामने डील कर देते हैं, जो कि यहाँ पर लिखा गया है कि सी बी सी एस में क्या और कैसे होगा, क्या इसमें लाभ मिलेगा, जो कि बच्चे जो है इस प्रकार से जो बदला गया है पैटर्न, तो इसमें क्या लाभ होगा। देखिए, प्रथम वर्ष दो सेमेस्टर में चालीस क्रेडिट का होगा, इसे पूरा करने पर यूजी सर्टिफिकेट मिलेगा, यानी कि यूजी अंडर ग्रेजुएट वाले आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, बशर्ते चार क्रेडिट के एक वोकेशनल कोर्स करें। तो इस प्रकार से आपका द्वितीय वर्ष में देखिए मिलेगा। चौथा सेमेस्टर अस्सी क्रेडिट अस्सी क्रेडिट पूरा करने पर यूजी डिप्लोमा सर्टिफिकेट मिलेगा, यानी कि दूसरी वर्ष आपको तीसरा वर्ष में क्या मिलेगा, छठे सेमेस्टर यानी कि 120 क्रेडिट कंप्लीट करने के बाद यूजी यूजी का डिग्री यानी कि अंडर ग्रेजुएट का आपको डिग्री मिलेगा। और तीन वर्ष में विद्यार्थी कभी भी पढ़ाई छोड़ सकते हैं। अगर आप तीन वर्ष कंटिन्यू करते हैं तो अगर आपको मन है कि चौथा वर्ष में अगर आप कहीं छूट कहीं चले जाते हैं, अगर आपका किसी वर्ष से किसी कारण से अगर छूट जाता है कॉलेज, तो आप लोग जो है इसमें तीन साल का अंदर आप लोग फिर से चौथे वर्ष में नामांकन लेके फिर से आप लोग अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर चौथे में लिखा गया है। और तीसरा का थोड़ी सी बचा हुआ इसे हम देख लेते हैं। और फिर कोर्स पूरा करने के लिए अगले तीन साल में नामांकन जरूर करा ले, जो कि यहाँ पर लिखा गया है। और देखिए चौथे पॉइंट क्या है, चौथे साल आठवें सेमेस्टर यानी कि 160 क्रेडिट पूरा करने पर ऑनर्स की डिग्री, इसके साथ रिसर्च की भी डिग्री दिया जाएगा। यानी कि पहले जो है तीन साल कंप्लीट करने पर सिर्फ ऑनर्स का डिग्री दिया जाता था, लेकिन इसमें आप और एक डिग्री ऐड किया गया है जो कि रिसर्च, यानी कि जो वैज्ञानिक लोग जो रिसर्च कोई चीज़ खोजता है तो उसी प्रकार से आपको एक डिग्री दिया जाएगा जो कि रिसर्च का। देखिए लाभ इसमें क्या है, चार वर्ष कोर्स करने वाले के लिए पीजी के लिए एक वर्ष का, यानी कि जो आप लोग चार वर्ष का जो ग्रेजुएशन का डिग्री लेंगे तो इसके बाद आप लोग पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट के लिए अगर आप लोग करेंगे तो उसमें सिर्फ आपको एक साल में आपका पीजी कंप्लीट किया जाएगा। और जो तीन साल के जो ग्रेजुएशन करते थे तो उसको पीजी करने के लिए दो साल का कोर्स यहाँ पर होता था। तो मोटा मोटी जो बदलाव जो किया गया है यही है। तो मैं आपके सामने हर एक बदलाव को रखने की कोशिश किए हैं। अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रश्न है आपके मन में, जैसे कि बहुत सारे प्रश्न बच्चे पूछेंगे कि सर 75% अटेंडेंस अनिवार्य है, तो जी हाँ, अभी जो लिख रहा है इसके अनुसार से तो बिल्कुल 75% पूरा होना चाहिए, लेकिन अब कॉलेज पर डिपेंड करता है कि पूरी तरह से पढ़ाने के लिए सभी टीचर्स उपलब्ध है या नहीं। तो एक इस बार तो हमें नहीं लगता है कि इतना इसे मैंडेटरी किया जाएगा, लेकिन आगे वाले अगले साल में ये सब जो है आपको फुल मेंटेनेंस दिखेगा और सभी चीज़ पूरे दिखेगा। तो इस बार थोड़ी सी लापरवाही हो सकता है अटेंडेंस में, आपको नहीं भी जाएंगे तो बन सकता है, क्योंकि अभी नया नया ये, ये जो है नियम आ, कानून आया है। तो आपको अगर कोई प्रश्न है ग्रेजुएशन से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट करिए, मैं आपको पर्सनली उस कमेंट का आंसर देकर मैं आपकी जो है जो भी प्रॉब्लम है उसको दूर करने के लिए कोशिश करेंगे। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जैसे ही इसका लिंक एक्टिव होता है तो फिर से मैं वीडियो बना दूंगा। तो आप सब कैसे जो है इसमें ऑनलाइन करना है, क्या क्या लगेगा, तो सब कुछ उस वीडियो में हम बताएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।